जय हिंद friends, welcome back to my channel. तो आज का वीडियो लेके आऊँ मैं आपके लिए सैंपल पेपर जो कि ACC serial number 127 से होने वाली है, उसका sample paper. And I hope कि हमारा पहला चैनल होगा जो आपको सैंपल पेपर तक प्रोवाइड कर रहा है। अगर आप चाहते हो सैंपल पेपर को डाउनलोड करना तो उसके लिए आप मेरे को पर्सनली मैसेज कर सकते हो व्हाट्सएप पे, मैं आपको प्रोवाइड करूँगा कंटेंट, या फिर आप मेरे को टेलीग्राम पे भी आप ले सकते हो, telegram channel के ऊपर मैं अपलोड करने वाला हूँ इसको, तो आप इसको वहाँ से भी डाउनलोड कर सकते हो। चलिए फिर आ, मैं बात करता हूँ यहाँ पे सैम्पल पेपर्स की। तो सैम्पल पेपर में देखिए, जैसा कि आपने देखा था रीजनिंग के लिए आपके 25 क्वेश्चन से, मतलब 25 मार्क्स हैं यहाँ पे, 25 इंटू टू करके 25 क्वेश्चन इंटू टू मतलब 50 मार्क्स के थे। तो यहाँ पे चलते हैं पहले पोर्शन के पास में, यहाँ पे रीजनिंग आ चुकी है आपकी। देखिए रीजनिंग का पेपर जो होने वाला है उसमें हमने हर एक पोर्शन के बारे में बात किया था, नंबर सीरीज़ के बारे में बात किया था, यहाँ पे लेटर सीरीज़ के बारे में बात हुआ था, उसके बाद उसके बाद बात हुई थी एनालॉजी के बारे में देखिए, और उसके बाद फिर चौथा नंबर था हमारा कोडिंग डिकोडिंग, पांचवा नंबर था हमारा वहाँ पे रैंकिंग, <coughs> पांचवा था हमारा ड्राइंग कंक्लूजन यहाँ पे, छठवां था हमारा रैंकिंग के ऊपर। सो यहाँ पे आप देख सकते हैं रैंकिंग के ऊपर छठा क्वेश्चन है। सातवां क्वेश्चन है हमारा ब्लड रिलेशन के ऊपर, यहाँ पे ब्लड रिलेशन के ऊपर क्वेश्चन है। आठवें के बारे में बात करें हम यहाँ पे तो आठवां था हमारा डिस्टेंस एंड डायरेक्शन, तो डिस्टेंस डायरेक्शन पे क्वेश्चन देखिए आपको उसी सेट रूलिंग के हिसाब से मिलने वाला है। नौवां था हमारा सिंबल सब्स्टिट्यूशन, तो आपको एटलीस्ट पता रहेगा ये मॉडल देखने के बाद कि हमने क्या पढ़ना है। यहाँ पे कैलेंडर एंड क्लॉक काफ़ी इंपॉर्टेंट पोर्शन था, हर कॉम्पिटेटिव एग्जाम में ये पोर्शन इंपॉर्टेंट है, सो आपके लिए तो इंपॉर्टेंट अब हो ही चुका है ये। इसके बाद जो हमारा पोर्शन नंबर बी था जिसके अंदर बात हुई थी कि चलिए आपके पंद्रह क्वेश्चन होने वाले हैं, तो वहाँ पे आपको क्या मिलने वाले हैं देखते हैं इन्होंने कैसे सेट किया है। यहाँ पे यहाँ पे देखिए ग्यारह, बारह, तेरह और चौदह और पंद्रह क्वेश्चन जो हैं आपके वो कैसे हैं, वो हैं सीरीज़ वाले। इसके बाद चलते हैं हम पंद्रह के बाद सोलह से बीस, सोलह से बीस का जो क्वेश्चन है वो है, इन्होंने लिखा था यहाँ पे एनालॉजी, बट ये लॉजिकल फिगर के ऊपर थोड़े से हैं। इसके बाद जो इनका था पच्चीस क्वेश्चन तक वो था अगला क्लासिफिकेशन के बारे में, तो देखिए आपके सामने यहाँ पे दिख रहा है। नेक्स्ट चलते हैं पच्चीस के बाद मैथमेटिक्स के बारे में, यहाँ पे जो कि इन्होंने पार्ट टू में बताया था कि मैथमेटिक्स होगा आपका। मैथमेटिक्स में इन्होंने दिया था अर्थमेटिक के पांच क्वेश्चंस, तो यहाँ पे आपको स्टार्टिंग में जो पांच क्वेश्चंस मिले हैं ये सारे अर्थमेटिक्स से हैं। इसके बाद अगले जो क्वेश्चन थे वो हैं इनके थे अलजेब्रा से, तो यहाँ पे देखिए अलजेब्रा के इन्होंने जैसे जो बताया था सिलेबस में वही चीज़ आपको मिलेगा, कोई शफल नहीं होगा। जैसा कि आप जानते हैं पेपर सेट करेंगे तो उसमें सफलिंग करेंगे ये, बट जो पैटर्न बताया सेट पैटर्न उसी पैटर्न के हिसाब से आपको पाँच पाँच क्वेश्चन ये दे रहे हैं। यहाँ पे देखिए चालीस तक आपके क्वेश्चन किसके हैं, मेंसुरेशन के हैं। इकचालीस से लेके पैंतालीस तक जो आपके क्वेश्चन है, फोर्टी फाइव तक वो आपके ट्रिग्नोमेट्री क्वेश्चन दिए हुए हैं यहाँ पे। स्टैंडर्ड देखिए ट्रिग्नोमेट्री का भी आप, स्टैंडर्ड भी पहले से अच्छा होते जा रहा है, तो भैया तैयार रहना ये लेने के लिए। फिर इसके बाद ज्योमेट्री की बात करता हूँ मैं, ज्योमेट्री में 46 से लेके 50 तक ज्योमेट्री है आपकी।
इसमें तीन क्वेश्चन ज्योमेट्री के और यहाँ पे फाइंड द प्रोबेबिलिटी, यहाँ पे देखिए एक प्रोबेबिलिटी क्वेश्चन दिया गया आपको। And there are five five green and seven red ball, two balls are selected one by one without replacement, find the probability that first is green and second is red. देखिए यहाँ पे क्या किया था उन्होंने, स्टैटिक्स एंड प्रोबेबिलिटी के लिए दो क्वेश्चन बताए थे, तो इन्होंने स्टैटिक्स ना देके बस प्रोबेबिलिटी के दो क्वेश्चन दिए हैं। तो देखिए कुछ भी दे सकते हैं, उसके लिए भैया तैयार रहिए। जनरल नॉलेज की बात करूँ मैं यहाँ पे, तो पहला था यहाँ पे जनरल नॉलेज में हु इज़ हु के बारे में, who is the speaker of Lok Sabha, पहले क्वेश्चन के साथ शुरुआत करी इन्होंने। तो स्टार्टिंग में जो पांच क्वेश्चन देख रहे हैं आप, ये पांच के पांच क्वेश्चन है आपके हु इज़ हु से। इसके बाद आर्म फोर्सेस से रिलेटेड इन्होंने बताया था, तो 56 से लेके सिक्सटी तक आपको आर्म फोर्सेस के आ, मिल रहे हैं। देखिए यहाँ पे इन्होंने एक्सरसाइजेस के ऊपर भी क्वेश्चन डाले हैं। यहाँ पे 26 जुलाई को पूछा है कौन सा डे सेलिब्रेट होता है यहाँ पे। इसके साथ देखिए सारे नेशनल डिफेंस यूनिवर्सिटी कहाँ पे है, ठीक है। तो ये सारी चीज़ देखिए काफ़ी अच्छा है और अच्छे पैटर्न है। 61 के बाद चलते हैं हम यहाँ पे। 61 से स्पोर्ट्स के बारे में उन्होंने बोला था, तो स्पोर्ट्स चल रहा है यहाँ पे पूरा इनका सही है। 65 तक स्पोर्ट्स है। अच्छा, साथ में एक चीज़ और बताना चाहूँगा, अगर आप चाहते हो नोट्स परचेस करना इन सारे कंटेंट के, जिन कंटेंट्स को मैं आपको दिखा रहा हूँ, तो आप इस नंबर पर कांटेक्ट करिए। नंबर है 9038219100। आपको अगर आप चाहते हो telegram channel को ज्वाइन करना, जहाँ पे आपको ये सारे मॉडल पेपर्स मिल सकते हैं, जहाँ पे आपको एग्जाम का नोटिफिकेशन का लेटर मिल सकता है, तो उसके लिए आप हमारे telegram channel को ज्वाइन कर सकते हो। वहाँ पर हम सारी डिटेल्स प्रोवाइड करते हैं। डिस्क्रिप्शन में उसका भी लिंक आपको मिल जाएगा। साथ ही साथ अगर आप हमारे WhatsApp group को ज्वाइन करना चाहते हैं जिस पे ACC 127 के अपडेट्स दे रहे हैं हम, तो आप वो भी ज्वाइन कर सकते हैं। उसका भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेगा। स्पोर्ट्स के बाद था आर्ट्स, कल्चर एंड लिटरेचर के बारे में। तो देखिए यहाँ पे आर्ट्स, कल्चर एंड लिटरेचर के पांच सवाल यहाँ पे दिए गए हैं। इसके बाद है नेशनल इंटरनेशनल अफेयर्स। ये देखिए नेशनल इंटरनेशनल अफेयर्स शुरू हो चुका है यहाँ पे। Which country will host the G twenty summit, ये इंटरनेशनल से हो चुका है आपके। India was sign work plan twenty twenty two with which country to reduce trade barriers. देखिए काफ़ी सही पैटर्न का इन्होंने इस्तेमाल किया है, जो कि मेरे को लगता है कि काफ़ी कारगर होगा। और टफ तो है ही भाई, टफ का तो कुछ नहीं कह सकते, टफ अच्छे खासे टफ हैं। यहाँ पे देखिए स्पॉटिंग एरर्स आ चुके हैं आपके लिए इंग्लिश के पेपर में। यहाँ तक स्पॉटिंग एरर्स चले आपके। स्पॉटिंग एरर्स के बाद चले तो हम डायरेक्ट इनडायरेक्ट आ जाएगा आपका। तो जैसा कि इन्होंने पांच क्वेश्चन डायरेक्ट इनडायरेक्ट दिया था, डायरेक्ट इनडायरेक्ट है यहाँ पे। इसके बाद सिनोनिम्स एंटोनिम्स की बात करी थी इन्होंने, तो आपको अगले पांच सिनोनिम्स एंटोनिम्स दिए हैं इन्होंने। इसके बाद जो बात करी थी इन्होंने ईडियम एंड फ्रेजेस की, तो यहाँ पे ईडियम एंड फ्रेजेस आपका शुरू हो गया एक से पंचानवे तक, ninety one to ninety five तक। इसके बाद जो नेक्स्ट था इनका पैसेज कॉम्प्रिहेंशन था, तो 96 से 100 क्वेश्चन आपके कॉम्प्रिहेंशन के होंगे। ये थोड़ा टाइम लेगी, तो इसके ऊपर थोड़ा टाइम देना है और कोशिश करना है क्वेश्चंस राइट करने का। इसके बाद चलता हूँ मैं पार्ट फाइव के तरफ में, जहाँ पे कि इन्होंने जनरल साइंस के बारे में बात करी थी। जनरल साइंस में पहला इन्होंने बोला था कि पांच क्वेश्चन जो देंगे वो देंगे आपको फिजिक्स से। तो देखिए क्वेश्चन स्टार्ट हुआ है आपके स्टार्टिंग के पांच क्वेश्चंस जो चल रहे हैं वो फिजिक्स से हैं। इसके बाद जो अगले क्वेश्चन आ रहे हैं इनके वो हैं केमिस्ट्री से। देखिए गैसेस के बारे में पूछा जा रहा है यहाँ पे, दस तक क्वेश्चन के केमिस्ट्री के हैं। ग्यारह से जो क्वेश्चन थे वो बायोलॉजी के लिए था। यहाँ पे ग्यारह से पंद्रह तक क्वेश्चन बायोलॉजी के लिए उन्होंने पूछा है। देखिए a chloroplast without cell wall is, तो बायोलॉजी के क्वेश्चन है, आप भी देख के समझ सकते हैं इनको, इतना डिस्क्रिमिनेशन कर ही सकते हैं आई होप। इसके बाद सिक्सटीन से इनका जो क्वेश्चन है अगले आने वाले बीस तक वो है आपके कंप्यूटर साइंस के ऊपर। तो देखिए सारे क्वेश्चन कंप्यूटर साइंस से ही पूछे इन्होंने। देखिए मैं इसलिए बार बार आपको पूरा पेपर दिखा रहा हूँ कि आपको कहीं ये ना लगे कि भाई ये पूछ के कुछ और पूछेंगे, बट आपको बस ये बताना चाहता हूँ मैं कि सिलेबस बहुत ह्यूज है, कंप्यूटर साइंस में भी अच्छी खासी चीज़ें पूछ सकते हैं। विच की shortcut is use to move a word to the right of the cursor. तो देखिए आप लोगों ने शायद जिसने ऑफिस में काम किया उनको पता होगा, अदरवाइज़ जो नॉर्मल बंदे हैं उनको ये जानना या पता होना काफ़ी मुश्किल है उनके लिए। तो देखिए अभी मैं बस लेवल दिखा रहा हूँ आपको। इसके बाद चलते हैं हम अगले क्वेश्चन पे। यहाँ पे इन्होंने बोला था इन्वायरमेंटल साइंस बताएंगे, तो यहाँ इक्कीस से आपका लेके पच्चीस तक इन्वायरमेंटल साइंस के बारे में इन्होंने क्वेश्चंस पूछे हैं। उसके बाद बचे आपके अगले पच्चीस क्वेश्चन जो कि ह्यूमैनिटीज़ से हैं, पांच क्वेश्चन स्टार्टिंग के ह्यूमैनिटीज़ में हिस्ट्री से क्वेश्चन हैं ये आपके। उसके बाद इकतीस से लेके आपके पैंतीस तक का जो क्वेश्चन पूछा गया है वो ज्योग्राफी से है, देख सकते हैं आप, Hainan Island is located in which country. But अभी देखिए यहाँ पे नेशनल इंटरनेशनल ज्योग्राफी सारी पढ़नी है आपने। पहले क्या होता था, आप दूसरा चैप्टर पढ़ते थे ट्विंस ऑफ अर्थ, तो आपको मिल जाता था हाँ भाई मार्स है, वो वाला पोर्शन हटा दिया इन्होंने अभी, उससे काफ़ी कम क्वेश्चन मिलेगा आपको। तो भाई जो लेवल है ना वो आपको भी नहीं पता अब किस लेवल का आने वाला है, तो उस लेवल के लिए अच्छे से तैयारी करनी है। पॉलिटिकल साइंस के बारे में देखा जाए तो पॉलिटिकल साइंस के अगले क्वेश्चन पॉलिटिकल साइंस से शुरू है इनके, आ, ये चल रहे हैं आपके चालीस तक। और अगले जो दो, दस क्वेश्चन होने वाले हैं वो इकोनॉमिक्स से शुरू होंगे, वन फोर्टी वन इकोनॉमिक्स से शुरू है आपका, और ये फोर्टी फाइव तक इकोनॉमिक्स के क्वेश्चन पूछे गए हैं आपसे। एंड वन फोर्टी सिक्स आपके नेशनल इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन से रिलेटेड है। तो देखिए यहाँ पे क्या पूछा है, red list of threatened species पूछा गया है यहाँ पे। India is not a member of which of the following organisation, which of the following organisation gives a call for Earth Hour to be observed on the last Saturday और March every year, which African nation is not a member of the African Union. देखिए क्वेश्चन का स्टैंडर्ड देख लीजिए आप अभी से, तो आपको इजी रहेगा। तो ये था आपका पूरा पैटर्न जो कि आपके अभी आने वाले ACC 127 में इस्तेमाल होगा। आई होप आपको वीडियो पसंद आया होगा और आप चाहते हो अगर नोट्स परचेस करना तो इस नंबर पर कांटेक्ट करके आप नोट्स भी परचेस कर सकते हैं अपडेट लिस्ट के हिसाब से। सो अपनी तैयारी अच्छे से करिए। मैं बहुत जल्द आपके लिए स्ट्रेटजी भी लेके आऊँगा, जिस स्ट्रेटजी के ऊपर मैं आपको समझाऊंगा आपको चीज़ें कैसी करनी है, किस चीज़ पे ज़्यादा फोकस देना है, कहाँ से पढ़ना है, तो बहुत ही जल्द मैं आपको वो भी दूंगा। तो चैनल को जो पहली बार देख रहे हैं वो सब्सक्राइब करें लगातार जुड़े रहने के लिए हमसे। और अगर आप चाहते हैं सेम एज इट इज़ जैसा कि मैं पहले बताया, मेरे telegram channel को ज्वाइन करना या फिर WhatsApp GROUP को ज्वाइन करना, तो डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा। साथ ही साथ अगर आपको जनरली वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ शेयर करिएगा, उनको भी ये चीज़ें पता चले। So once again if you like this video please do like subscribe my channel and thanks for watching my video. जय हिंद। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ।